Hello everyone and welcome back to VIDYA-NEER CLASSES. I hope आप सब अच्छे होंगे एंड अच्छे से मेहनत कर रहे होंगे आने वाले अपने सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों, हम लेके आ रहे हैं एक टेस्ट सीरीज जिसका नाम है अभ्यास for your upcoming JKP constable exam. क्या रहेगी इस टेस्ट सीरीज की खासियत, इसमें बाकी टेस्ट सीरीज से क्या अलग रहेगा, उसके बारे में बात करेंगे। अगर आप हमारे चैनल VIDYA-NEER पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस चैनल पे आपको आने वाले सभी एग्जाम्स के latest updates and content provide किया जाता है। सो, इस टेस्ट सीरीज़ की बात करें, हम इसमें क्या लेके आ रहे हैं, कब से टेस्ट सीरीज स्टार्टेड है, तो देखते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहली बात करें सो टेस्ट सीरीज़ में सब्जेक्ट वाइज जो टेस्ट रहेंगे that will be 21 test. हमने 21 टेस्ट में पूरे कंटेंट को डिवाइड किया है और हमारे 4 फुल लेंथ टेस्ट रहेंगे जो टोटल मिलके 25 हो जाएंगे। So there will be 25 test for upcoming JKP constable exam. इस 25 टेस्ट के अंदर हम थोरोली आपके सभी कंपोनेंट्स को, सभी कंटेंट को अच्छे से कवर करेंगे, जिसमें आपके पीवाईक्यूज, कैसे कैसे क्वेश्चन एसएसबी पूछ सकता है, बाकी सभी एग्जाम्स जो नियर बाय स्टेट्स में होते हैं, एसएससी लेवल पे होते हैं, उनमें क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, आए हुए हैं, वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। सो, अगर बात करें टेस्ट सीरीज कब से स्टार्ट हो रही है, टेस्ट सीरीज फोर्टीन अक्टूबर से स्टार्ट करवाई जा रही है। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड्स पे रहेगी। ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का प्राइस रहेगा that will be 299 and offline का प्राइस रहेगा that will 499। जब भी टेस्ट सीरीज चाहे आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे दोगे या ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पे दोगे, you will get your detailed result, जिसके अंदर आप कहाँ फॉल कर रहे हो, पूरी यूटी में आपका क्या रैंक है वो आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। हमारी टीम बैक एंड पे आपके साथ अवेलेबल रहेगी। आप अपने क्वेश्चंस, अपने डाउट्स, अपनी रिपोर्ट चेक कर सकते हैं, हमारे टीचर्स का डिस्कस कर सकते हैं कि किस किस कंपोनेंट पे आपको कितना काम करना है। Will be always there for you. अगर आगे बात करें ऑनलाइन टेस्ट सीरीज कहाँ से डाउनलोड होगी, डाउनलोडिंग ऐप का नाम यहाँ लिखा हुआ है, फिर भी मैं ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से देख सकते हैं। और साथ ही साथ हमारे गिवन नंबर्स पे हमें कांटेक्ट करके भी पता कर सकते हैं। एक बार कंटेंट को देख लें, हमने अपने सिलेबस को कैसे डिफाइन किया है। तो एक बार टेस्ट सीरीज शेड्यूल इस तरह से किया है। सबसे पहले हमने जो कंपोनेंट उठाया है that is English. English component again very important component, लगता है आसान है लेकिन पेपर में हमेशा गलतियां होती हैं, स्कोर नहीं कर पाते हो। तो हमने इसके 5 टेस्ट कॉम्बिनेशंस बनाए हैं। जैसे मैं एग्जांपल दूं, फर्स्ट टेस्ट फोर्टीन्थ अक्टूबर को कंडक्ट करवाया जाएगा, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड्स पे। ऑनलाइन एंड ऑफलाइन में एक चीज़ का डिफरेंस रहेगा, ऑनलाइन में फोर्टीन्थ को टेस्ट अपलोड हो जाएगा, लेकिन स्टूडेंट अपने कन्वीनियंस के हिसाब से टेस्ट को कभी भी दे सकता है। लाइक अगर वो 14 की जगह 15 को देना चाहे वो दे सकता है। 14 will be the uploading date, लेकिन ऑफलाइन स्टूडेंट को फोर्टीन्थ को आके टेस्ट देना पड़ेगा, एक एनवायरनमेंट में बैठ के, जब स्टूडेंट्स के साथ बैठ के ओएमआर शीट पे टेस्ट देना पड़ेगा एंड नेक्स्ट डे पे उसको रिजल्ट मिल जाएगा। तो हमने क्या किया है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने 3 components, synonyms, antonyms, pronouns, prepositions, ये पहला कॉम्बिनेशन बनाया है। हमें पता है कि हर पेपर में कोई भी एसएसबी लेवल एग्जाम हो, एसएससी लेवल एग्जाम हो, आपको सिनोनिम्स एंटोनिम्स तो आने ही हैं।
उसकी प्रैक्टिस के लिए हमने उस कंपोनेंट को ऑलमोस्ट सभी टेस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस रखा है ताकि आपको प्रैक्टिस के लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिल जाएं। So these are your five components जिसमें आप देख सकते हैं कि इंग्लिश को हमने डिफाइन किया है और हर टेस्ट जो आपका रहेगा, हर टेस्ट जो आपका रहेगा that will be of 50 marks. जो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट रहेंगे 50 मार्क्स के टेस्ट रहेंगे, राइट। मूविंग ऑन, अगर अगले टेस्ट की तरफ चलें, जो अगला स्केड्यूल हमारे पास रहेगा that will be GK with special reference to J and K. इसके हमने तीन टेस्ट फ्रेम किए हुए हैं, आप देख सकते हैं twenty six October, twenty eighth October and thirty October को तीन टेस्ट को इसमें ब्रीफ करके पूरा का पूरा सिलेबस को हमने डिफाइन किया हुआ है। इस कंपोनेंट टेस्ट अगेन वही बात, ये जो डेट्स हैं ये डेट्स सिर्फ आपकी अपलोडिंग डेट्स हैं ऑनलाइन वालों के लिए, ऑफलाइन वाले इस डेट को आके दे सकते हैं। अगर किसी रीजन से नहीं दे पाए तो वो मैनेजमेंट से डिस्कस करके टेस्ट किसी और दिन आके भी दे सकते हैं। बट because paper का मोड जो रहेगा that will be offline, तो हमारा आप सभी लोगों को यही सजेशन रहेगा कि ऑफलाइन आके टेस्ट दीजिए, एक रियल एनवायरनमेंट में टेस्ट दीजिए, जब आपको पता चलेगा कि आपके कॉम्पिटिटर्स कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, आपके साथ जो स्टूडेंट्स बैठे हैं वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, you will get the result कि आप टॉप हंड्रेड में आ रहे हो या नहीं आ रहे हो, आपका रैंक क्या चल रहा है, वो सब हम यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करेंगे, राइट। आगे मूव करें, थर्टीथ अक्टूबर तक ये रहेगा। उसके बाद हमारा थर्ड कंपोनेंट स्टार्ट हो जाएगा, that will be GK and current affair India, ये चीज़ आ जाएगी। जीके स्टैटिक पोर्शन जो है, जो आपने देखा होगा सिलेबस में था, स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा घबरा गया था उस सिलेबस को देख के कि ये कंपोनेंट क्या है, बट घबराने की कोई बात नहीं, सबके लिए वो चीज़ है और इतना भी कुछ एक्स्ट्रा नहीं है जो आप नहीं कर पाओगे, ईजिली कवर अप हो जाएगा। ओके, तो ये आ गया डेट्स। अगर देखा जाए तो सेकेंड नवंबर को टेस्ट रहेगा, फॉलोड बाय फोर्थ को रहेगा, इलेवेंथ को रहेगा, सॉरी सिक्स को रहेगा, नाइन्थ को रहेगा एंड then eleventh को रहेगा। तो टोटल थर्टीन टेस्ट अभी तक यहाँ पर बन गए हैं। ओके, सो थर्टीन टेस्ट हमारे पास ये आ गए हैं। और आगे मूव करें, यहाँ पर हमने अपना तीसरा सब्जेक्ट कवर अप कर दिया as per the syllabus mention, उसी हिसाब से हम लेके चल रहे हैं। सभी कंपोनेंट्स को इसमें डिफाइन किया गया है। पूरे स्केड्यूल की पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स में, हमारे व्हाट्सएप चैनल्स पे अपलोड हो जाएगी, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। मूविंग ऑन, हमने उसके बाद ब्रीफ किया अपना सब्जेक्ट नंबर फोर जिसका नाम कंप्यूटर्स आ गया, और कंप्यूटर्स को भी हमने फर्दर तीन टेस्ट में डिफाइन किया है, तीन कंपोनेंट्स बनाए हैं इसके। थर्टींथ नवंबर को एक टेस्ट रहेगा, सिक्सटींथ को अगला टेस्ट रहेगा, एटीन्थ को अगला टेस्ट रहेगा। These are the three test जो हमने कंप्यूटर्स के डिफाइन किया है। हर टेस्ट अगेन फिफ्टी मार्क्स का कंडक्ट करवाया जाएगा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड्स पे, राइट। उसके बाद चलें, अगर आगे बात करें तो आगे आ जाता है हमारे पास हमारा सब्जेक्ट नंबर फिफ्थ, जिसमें स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा दिक्कत रहती है, मैथ्स एंड रीजनिंग का पोर्शन, मेंटल एबिलिटी रीजनिंग का पोर्शन। अगर हम इसकी बात करें तो सेवनटीन्थ, Test 18 test, 19 test, 20 test and 21 test. ये टेस्ट हमारे पास इस कंपोनेंट के अंदर टोटल 5 टेस्ट में हमने इसको डिवाइड किया है। आप देख सकते हो जैसे टेस्ट नंबर 1 जो ट्वेंटियथ नवंबर को स्टार्ट हो रहा है, number system, simplification, decimals, number series, letter series, ये डाल दिया। उसके बाद हमारे पास ये तीन ये कंपोनेंट्स आ गए, percentage, profit loss, simple interest, compound interest, coding, decoding, blood relationship. ये हमारा 18 टेस्ट आ गया। वैसे 19, 20 एंड 21 पूरा डिफाइन करके आपका सिलेबस का एक एक कंपोनेंट को डिफाइन किया है। Each test will be of 50 marks. जब आपके सब्जेक्ट वाइज टेस्ट कंप्लीट हो जाएंगे, लास्ट में आपके पास 4 फुल टेस्ट कंडक्ट करवाए जाएंगे on the date of second, third, fourth and fifth. ये हमारे फुल टेस्ट रहेंगे और फुल टेस्ट में जो भी पेपर रहेगा वो 100 मार्क्स का टेस्ट रहेगा आपका, 100 मार्क्स ईच आपका टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। So this is the thing जो आपको ध्यान रखना है। फुल टेस्ट हमारे इस तरह से प्लान हो रहे हैं। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, अगर एग्जामिनेशन डेट ऊपर नीचे होती है, अगर suppose in case, just in case exam की डेट इन पेपर की डेट से पहले होगी तो हम अपने इस शेड्यूल को रिवाइज कर देंगे। ऐसा नहीं है कि हम इसको ऐसे ही चलने देंगे, बट अगर इन केस डेट एग्जाम की आगे चली जाती है तब भी आप इस टेस्ट सीरीज को अपने हिसाब से मोल्ड कर सकते हो, आप आगे थोड़ा लेना चाहो तो ले सकते हो। So these are the test जो हम कंडक्ट करवा रहे हैं, जिसके अंदर 21 आपके सब्जेक्ट वाइज टेस्ट होंगे, 4 आपके हमारे पास फुल लेंथ टेस्ट होंगे, जो मिला के टोटल 25 टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाएंगे at a very very nominal price. और जो हमारा प्राइस है टेस्ट सीरीज का, that is, that is 299। आप देख सकते हैं 299 for online students and 499 for offline students. इन सभी टेस्ट के अंदर, इन सभी इस प्राइस के अंदर आपको ये सभी टेस्ट मिलेंगे। एंड जो हमारा पहला टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, जो हमारा फर्स्ट टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, that will be free for all of you. ये फ्री टेस्ट रहेगा, आप सभी आके हमारी ऐप पर इस टेस्ट को दे सकते हैं। अगर आप ऑफलाइन आना चाहते हैं, ऑफलाइन आके भी इस टेस्ट को फ्री दे सकते हैं, ताकि आपको पता चले कि किस किस लेवल के क्वेश्चन हम लेके चल रहे हैं। अगर आपने अभी तक कभी टेस्ट नहीं दिए, अगर आपका पहली बार प्रिपरेशन है एग्जाम्स की, तो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं आप लोगों को, बिना टेस्ट के, बिना प्रैक्टिस के, चाहे आपने जितनी अच्छी तैयारी की हो, आप एग्जाम को क्रैक नहीं कर सकते। जब तक आप रियल एग्जाम एक्सपीरियंस नहीं दोगे। आप कहोगे सर मैं एक्स वाई जी प्लेटफॉर्म पे टेस्ट दे रहा हूँ, मैं वहाँ पर पुराने पेपर्स की बुक है मेरे पास, मैं वहाँ से क्वेश्चंस कर रहा हूँ। जब तक एक सेम टाइम फ्रेम में 50 मिनट्स 50 क्वेश्चन, 100 मिनट्स 100 क्वेश्चन, एक एनवायरनमेंट फील लेके कि जहाँ पर सभी बच्चा बैठा है उनके साथ बैठ के टेस्ट दोगे, वो एग्जाम, रियल एग्जाम एक्सपीरियंस करोगे, तब जाके आपको पता चलेगा कि हाँ किधर किधर आप लैक कर रहे हो, वो एग्जाम प्रेशर क्या होता है, क्या क्या मिस्टेक्स आप कर सकते हो। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, that is why test series is very very important. आपको इस पे काम करना पड़ता है। अब बात आती है, अगर हम बात करें हमारा ऑलरेडी अभी नवरात्रा में 25% फ्लैट ऑफ चल रहा है हमारे सभी कोर्सेज पे, चाहे आप कांस्टेबल की कोर्स की बात करो, चाहे आप high court junior assistant high court course की बात करो, चाहे आप बात करो अपने, अ, jkssb के इंटीग्रेटेड बैचेस की, अगर आप बात करते हो इवन टेस्ट सीरीज की, तो अगर बिफोर ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर कोई भी स्टूडेंट इस टेस्ट सीरीज को परचेज करता है तो उसको फ्लैट 25% ऑफ मिलेगा। Use the coupon code Navratri 25 to avail this offer. साथ ही साथ मैं एक चीज़ और बता दूं आपको, एग्जाम की जैसे आपको पता है कि ऑफिशियल सिलेबस आउट हो चुका है, एग्जाम हो, होने वाला है, मतलब होने वाला है इन the sense कि हो जाएगा जल्दी से जल्दी। तीन चीज़ों पे आपको काम करना है। पहली चीज़ that is revision. आपको अपने कंपोनेंट्स को बार बार, एक बार पढ़ने से नहीं समझना कि हो गया, एटलीस्ट 2 से 3 बार रिविजन चाहिए आपको। पी वाई क्यूज, अब पी वाई क्यूज आप ढूंढोगे कि सर हमारे यहाँ पर तो एक ही बार कांस्टेबल का पेपर हुआ है, तो यार एसएससी लेवल के पी वाई क्यू उठाओ, आप, अ, एसएससी जीडी लेवल के पी वाई क्यूज उठाने लग जाओ, एसएससी सीएचएसएल के पी वाई क्यूज उठाओ, ताकि आपको पता चले कि लेवल ऑफ क्वेश्चनिंग क्या होती है। एंड जो भी टेस्ट दोगे कभी भी अपने कंफर्ट जोन में बैठ के टेस्ट मत देना, ऑलवेज एक्सपीरियंस एक रियल एनवायरनमेंट, एक रियल एनवायरनमेंट में बैठ कर टेस्ट देना, ताकि आपको ये फील हो कि यार हाँ मैं अपने कंफर्ट में नहीं हूँ जहाँ पर सब लोग दे रहे हैं इस तरीके से। और एक लास्ट मेरी तरफ से एक एडवाइस आप लोगों को रहेगा, ऑलवेज प्रेफर कि टाइम टेस्ट का वो रखो जो आपके रियल एग्जाम के टाइम से मैच करे। क्या प्रोबेबिलिटी रहेगी एग्जाम की? मॉर्निंग में 10 से 12 रह सकता है, जो ये भी जो भी मॉर्निंग का टाइम रहेगा 11 बजे ऑनवर्ड्स हो सकता है। तो ट्राई करना जितने भी टेस्ट सीरीज दो किसी भी प्लेटफॉर्म पे, वो टेस्ट सीरीज हमेशा स्लॉट, टाइम स्लॉट वो चूज करो, टाइम स्लॉट वो चूज करो आप जिस टाइम स्लॉट में आपका रियल एग्जाम होना है, मॉर्निंग 10 से 12 के बीच में टाइम, ताकि आपका ब्रेन मैक्सिमम फंक्शनिंग उस टाइम पर करे, आपका ब्रेन मैक्सिमम उस टाइम पे आपका कैपिटलाइजेशन हो, आपको समझ आ पाए कि हाँ मैं चीज़ों पे काम कर रहा हूँ। स्टूडेंट्स क्या लैक करते हैं कि रात को पढ़ने की आदत है तो रात को टेस्ट देते हैं, मॉर्निंग में लेट उठते हैं, तो उससे वो उतना फंक्शनिंग नहीं कर पाते। तो मेरी तरफ से यही सजेशन रहेगा, हमेशा टेस्ट को मॉर्निंग टाइम पे देना प्रेफर करना। So this is the thing जो हम अपने एंड से आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। प्रिपरेशन अपनी अच्छे से रखिए। अब आपके सामने डेट आ चुकी है, अब आपके पास कोई भी रीज़न नहीं है कि सर सिलेबस नहीं पता, वो भी पता है, सर एग्जाम कब होगा, एग्जाम अगर कल हो जाता है तो क्या आप तैयार हो? अभी आप रेडी नहीं हो। आपको अपनी मिस्टेक्स पे काम करना है, रिवीजन पे काम करना है। पढ़ लिया है तो ये मत सोचना सब आता है, बार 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 रिवीजन करते रहो करते रहो, सो that चीज़ें आपके एक वर्ड बोला जाए आपके पास 10 आंसर हो उस चीज़ के, इस तरीके से, तब जाके आपका सिलेक्शन प्रोसेस बनेगा। So this is the thing जो हम आपके साथ डिस्कस करने के लिए आज आए थे। And make this thing very very clear कि टेस्ट सीरीज कहीं का भी दो बट टेस्ट जरूर दो। जब तक टेस्ट नहीं दोगे तब तक सिलेक्शन नहीं होगा। सर मेरे पास वो सब्सक्रिप्शन है, मेरे पास एक्स सब्सक्रिप्शन है, मेरे पास ये चीज़ है वो चीज़ है, पड़ा रह जाएगा, माइंड में वर्ड ये याद रखना चीज़, वो पड़ा का पड़ा रह जाएगा जब तक आप उस चीज़ को अप्लाई नहीं करोगे। अप्लाई करना स्टार्ट करो एंड रियल एक्सपीरियंस लेके, रियल एनवायरनमेंट में बैठ के, अपने कंफर्ट जोन से उठ के एनवायरनमेंट में बैठ के, ताकि पता चले कि ओके 100 लोगों ने टेस्ट दिया, वेयर आई स्टैंड। अगर 100 लोगों में मैं एटीथ नंबर पे हूँ तो मल्टीप्लाई करो, जो लाख बच्चा देगा तो मैं कहाँ फॉल करूँगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो दिस इज द थिंग जो हम आपके साथ डिस्कस कर रहे थे कि 21 subject wise test, 4 full test and 25 is total number of test. This is the first test series जो हम jkpconstable के लॉन्च कर रहे हैं। इसके बाद फुल टेस्ट की और भी आएंगी, बट आई थिंक जिनको अपना सेगमेंटल वाइज प्रिपरेशन करना है वो इस टेस्ट सीरीज को फॉलो कर सकता है। Last but not the least, अगर आपको लगता है कि सर मेरा इंग्लिश अभी मैंने प्रिपेयर नहीं किया हुआ, तो कोई दिक्कत नहीं, आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए। ये टेस्ट सीरीज ऑनलाइन मोड पे अपलोड होते जाएंगे, आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से कभी भी दे सकते हो। एंड बैक एंड पे हमारी टीम, हमारे टेक्निकल टीम एज हमारी फैकल्टीज अवेलेबल रहेंगी, किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी डाउट होगा डाउट डिस्कस करने के लिए, right. Thank you so much. इस वीडियो को जितना से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि लोगों को पता चले कि टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च की है। अगर आपको अपने एंड पे कोई भी डाउट है, प्रिपरेशन कैसे करें, कहाँ कहाँ लैक कर रहे हो, हमारे टेलीग्राम चैनल्स पे हमें फॉलो कर सकते हैं। हमारी टीम 24/7 उस पर कनेक्टेड रहती है, लाइव रहती है। आपको कोई भी डाउट हो वहाँ मैसेज ड्रॉप करो, you will get the reply and you will get the solution. Thank you so much students and keep learning.